सभी लड़कियां इसको अप्लाई कर सकती हैं, फिर चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज की हो, प्राइवेट कॉलेज की हो। सो हेलो फ्रेंड्स, आप सबका फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Ronit HSSC में। आपके Post Metric Scholarship या har-chhatravratti के फॉर्म आपके स्टार्ट हो गए हैं, ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही बात करेंगे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स इंपोर्टेंट है इसको scholarship को अप्लाई करने के लिए और किस किस कैटेगरी के स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी इस वीडियो को। सबसे पहले डॉक्यूमेंट्स की बात कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट आपके क्या क्या है, Post Matric Scholarship, PMS Haryana scholarship या फिर आप बोल सकते हैं har-chhatravratti के लिए आपको किन किन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी। तो ये आपके रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है, लिस्ट आप देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कौन कौन स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकता है। तो अप्लाई इसको जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट कर सकते हैं, एससी कैटेगरी के स्टूडेंट कर सकते हैं और ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट, यानी सभी स्टूडेंट्स इसको अप्लाई कर सकते हैं। scholarship कौन कौन सी scholarship आपको मिलेगी, आप कौन सी scholarship अप्लाई कर सकते हैं, उन सब की बात करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के हमारी इस वीडियो को। सबसे पहले स्कीम की बात कर लेते हैं। ये स्कीम आपकी है Post Metric Scholarship एससी, यानी एससी के सभी कैंडिडेट को मिलेगी, फिर चाहे वो हरियाणा के गवर्नमेंट कॉलेज में स्टडी करता हो या फिर प्राइवेट कॉलेज में स्टडी करता हो। उसके लिए फैमिली इनकम उसकी होनी चाहिए ढाई लाख से कम, ढाई लाख या ढाई लाख से कम होनी चाहिए साल की इनकम उसकी। हरियाणा का स्टूडेंट ही इसको अप्लाई कर सकता है। अटेंडेंस उसकी पिचहत्तर परसेंट या पिचहत्तर परसेंट से ज्यादा होनी चाहिए। अधिक जानकारी के लिए आप यहां पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद है नेक्स्ट scholarship के लिए कौन स्टूडेंट अप्लाई जो है एलिजिबल है। Post Matric Scholarship BC category के स्टूडेंट को मिलेगी। इसमें आपके ओबीसी के सभी स्टूडेंट शामिल हैं, जिसमें आपके बीसीए और साथ ही बीसीबी के स्टूडेंट हैं वो शामिल हैं। इसके लिए आपको government college, private college, self finance college, सभी कॉलेज इसके लिए, सभी कॉलेज के स्टूडेंट इसके लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। कैटेगरी इसमें बीसी शामिल है, यानी बीसीए बीसीबी। इनकम होनी चाहिए ढाई लाख से कम साल की। हरियाणा का स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकता है और इनकी जो है इनकम जो है ढाई लाख से कम होनी चाहिए और अटेंडेंस इनकी पिचहत्तर परसेंट या पिचहत्तर परसेंट से ज़्यादा होनी चाहिए कॉलेज की। उसके बाद है नेक्स्ट scholarship, इसमें आपको स्टाइफंड दिया जाएगा एससी कैटेगरी के स्टूडेंट को, गवर्नमेंट के जो कॉलेज के जो स्टूडेंट है उनको। हरियाणा का स्टूडेंट होनी चाहिए, अटेंडेंस साठ परसेंट या साठ परसेंट से ज़्यादा होनी चाहिए। एक बात और बता दूं, आप हरियाणा के स्टूडेंट हैं, आपके पास फैमिली आईडी है तो ही आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, परिवार पहचान पत्र। उसके अलावा कोई भी स्टूडेंट इसको अप्लाई नहीं कर सकता। सबसे पहले आपके पास फैमिली आईडी होनी जरूरी है। उसके बाद है नेक्स्ट scholarship. नेक्स्ट में आपको मिलेगा जो आपका स्टाइफंड है वो मिलता है फ्रीडम फाइटर के, जो जिनके दादा फ्रीडम फाइटर थे उनको मिलेगा। गवर्नमेंट कॉलेज और गवर्नमेंट एडेड कॉलेज के स्टूडेंट्स को ही मिलेगा। इसमें इनकम कोई मायने नहीं रखती, हरियाणा का स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकता है। अटेंडेंस उनकी पचास परसेंट या पचास परसेंट से ज़्यादा होनी चाहिए। नेक्स्ट आपका है फ्री बुक फॉर एससी, यानी एससी कैटेगरी के स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसमें scholarship कितनी मिलती है उसके लिए आप यहां पर क्लिक कर सकते हैं, आपको यहां से ज्यादा जानकारी मिल जाएगी। एससी कैटेगरी के स्टूडेंट ही अप्लाई कर सकते हैं, अटेंडेंस कोई मायने नहीं रखती। उसके बाद है यूजी गर्ल, यानी इसको कौन कौन अप्लाई कर सकता है, तो गर्ल सभी, यानी सभी लड़कियां इसको अप्लाई कर सकती हैं, फिर चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज की हो, प्राइवेट कॉलेज की हो, और ओनली गवर्नमेंट नहीं सॉरी गवर्नमेंट कॉलेज के ही अप्लाई कर सकते हैं, प्राइवेट कॉलेज की इसको अप्लाई नहीं कर सकती, लेकिन लड़कियां सभी अप्लाई कर सकती हैं, फिर चाहे वो किसी भी कैटेगरी की हो, यानी कास्ट कैटेगरी उनकी कोई भी हो, जनरल कैटेगरी हो, एससी कैटेगरी हो या फिर ओबीसी कैटेगरी हो, लेकिन वो गवर्नमेंट कॉलेज में अगर स्टडी करती हैं तो वो इस scholarship के फॉर्म को भर सकती हैं। उसके बाद है अटेंडेंस कोई मायने नहीं रखती, चाहे उनकी कितनी भी अटेंडेंस हो, scholarship उनको किस कितनी मिलेगी उसके लिए आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद है नीचे आप चलेंगे तो यहाँ पर मिल जाएगा आपको इसके लिए मेरिटोरियस जो आपकी scholarship एक प्रकार से होती है, आप इसकी जानकारी यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर डाल दी है। गवर्नमेंट कॉलेज के स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं और जनरल और एससी दोनों कैटेगरी को ये scholarship दी जाती है। उसके बाद है आपकी स्टेट मैट्रिक scholarship, ये आपकी यूजीपीजी सभी स्टूडेंट्स को मिलती है, गवर्नमेंट एडेड गवर्नमेंट प्राइवेट सभी को मिलती है। और ये scholarship जो आपकी रह गई सीबीएसई की, ये भी आपकी सभी स्टूडेंट्स को मिलती है। और ये इसकी हम बात कर रहे थे तो इसकी जानकारी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये सभी स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं, अटेंडेंस चाहे कितनी भी हो, इनकम आपकी कितनी हो, कोई मायने नहीं रखती। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको लोअर मिल जाएगी, लोअर इनकम ग्रुप, इसमें आपकी इनकम बारह हजार से कम होनी चाहिए साल की। इसको गवर्नमेंट प्राइवेट और सभी कॉलेज के स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं, गवर्नमेंट एडिड के भी। अटेंडेंस कोई मायने नहीं रखती। scholarship कितनी मिलेगी उसके लिए लिंक ये मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जिस भी scholarship देखना चाहते हैं कि इस स्कीम की कितनी scholarship मिलेगी, आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। एक बार इसकी देखनी है, यहाँ पर एक बार क्लिक कर देंगे। फॉर्म आपको कैसे अप्लाई करना है लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां पे जाके आप डायरेक्ट अपना फॉर्म है वो भर सकते हैं। तो अधिक जानकारी के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a good day, wait for next video.